नमस्ते दोस्तों, मैं ज्योति गौर Maa Gayatri Devi किचन में आपका स्वागत करती हूँ। आज हम बनाने जा रहे हैं पंजाब की प्रसिद्ध रेसिपी मक्के की रोटी और सरसों की साग। आजकल ये पंजाब के अंदर ही सीमित नहीं रही है, ये सारे प्रदेशों में खाई जाती है। तो आइए देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं। वीडियो को आप अंत तक देखिए। सरसों भाजी बनाने के लिए मेन इंग्रेडिएंट्स रहता है सरसों का भाजी, तो उसकी मात्रा हम ज्यादा ही रखते हैं और उसके साथ हम स्वाद बढ़ाने के लिए पालक की भाजी मिला रहे हैं। और ज्यादा स्वादिष्ट बनाने के लिए इसमें आप लाल भाजी की एक गुच्छी, एक गुच्छी चौलाई भाजी, एक गुच्छी बथुआ भाजी, मूली भाजी, ऐसी थोड़ी थोड़ी भाजियां और भी मिला सकते हैं। परंतु मेरे पास अभी पालक भाजी है तो मैं सिर्फ पालक भाजी डालकर बना रही हूँ। तो इसको हम धो के रख लिए हैं और थोड़ा बारीक काट लेंगे। देखिए, इसको हम जितना बारीक काटते बनेगा काट लेंगे। इसमें मैंने डंडियों को अलग नहीं किया है क्योंकि इसका भी अच्छा टेस्ट आता है। ये देखिए, सरसों की भाजी का भी डंडी मैंने इतना बड़ा बड़ा तोड़ के रखा है। इन डंडियों का भी टेस्ट बहुत अच्छा आता है इस सब्जी में, तो हमको इसको तोड़ के नहीं रखना है अलग, इसी में सब्जी में डालना है। ये एक कटोरी पानी पहले डाल देते हैं और ये आधा कटोरी पानी और डाल दिए हैं। अब हम इसमें भाजी जो काटे हैं उसको डालते हैं। ये दो हरी मिर्ची है जिसको मैं काट के डाल देती हूँ। आप इससे ज्यादा भी डाल सकते हैं, जितना तीखा आपको पसंद हो उतना डाल सकते हैं। ये तीन टमाटर है बड़े बड़े, टमाटर को बारीक काट लिया है। अब हम इसको भी इसी में डाल देते हैं और साथ ही नमक भी डालते हैं। आप अपने टेस्ट के हिसाब से जितना नमकीन आपको खाना पसंद है उतना डालिए। मैं इसमें एक बड़ा चम्मच डाल रही हूँ नमक। अगर आप हल्दी डालना चाहें तो इसी समय हल्दी भी डाल दीजिए, मैं इसमें हल्दी नहीं डालूंगी। अब हम इसको बंद कर देते हैं। तीन सीटी हम फुल फ्लेम में आने देंगे, उसके बाद एक सीटी हम कम फ्लेम पर आने देंगे। ये सब्जी उबल चुकी है। अब हम इसको थोड़ा मिक्सी में पीस लेंगे। जब ये ठंडा हो गया तब हम इसको पीस लिए हैं। अब हम इसमें दो बड़ा चम्मच तेल डालते हैं। अगर आप इसको घी से फ्राई करेंगे तो ये और ज्यादा टेस्टी लगेगा। मैंने इसको घी में नहीं तेल में फ्राई करना है। तो सबसे पहले तेल गरम करते हैं और ये अदरक का जो टुकड़ा है डेढ़ इंच का वो, और सात आठ कली लहसुन की है, इसको हम थोड़ा क्रश कर लेते हैं।
तेल गरम हो चुका है। अब हम अदरक और लहसुन का जो क्रश किया हुआ पेस्ट है उसको डालते हैं। थोड़ा इसको फ्राई होने देते हैं एक सेकंड के लिए। उसके बाद हम इसमें प्याज डाल देंगे। ये एक प्याज मैंने बारीक काट के रखा है, इसको भी डाल देते हैं। इसको हम गुलाबी होते तक भूनेंगे। जब हमारी सब्जी बन जाएगी तो हम इसमें घी जरूर डालेंगे और घी डाल के ही सर्व करेंगे। प्याज भून चुका है, हम अब इसमें पेस्ट को डाल देते हैं और इसे पाँच मिनट तक फ्राई होने देंगे। दो चम्मच मक्के का आटा हमको इसके ऊपर छिड़कना है तो इसका टेस्ट और अच्छा आता है और इसमें जो भी थोड़ा बहुत नमी रहेगी पानी का वो भी खत्म हो जाएगा। इसको ऐसे किनारे किनारे से थोड़ा धीरे धीरे छिड़कना है और इसको हमको मिला लेना है। ये थिकनेस लाने के लिए होता है और टेस्ट भी बढ़ता है। ये दो कटोरी मक्के का आटा है, इसमें हम दो बड़ा चम्मच गेहूं का आटा मिला देते हैं और ये हाफ टी स्पून नमक, वन फोर्थ टी स्पून अजवाइन। अब हम इसको हल्का सा गुनगुना पानी में इसका आटा तैयार करेंगे। देखिए, इसको थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए हमको अच्छे से मसल लेना है। हम इसको जितना अच्छे से मसल के तैयार करेंगे आटा, हमारी रोटी उतनी ही मुलायम बनेगी। इसमें जो हम गर्म पानी लेके इसका आटा तैयार कर रहे हैं उससे हमारी रोटी फटती भी नहीं है और मुलायम बनती है। थोड़ा सा जब हम गेहूं का आटा मिलाते हैं तो रोटी किनारों से फटती भी नहीं है और इसका हैवीनेस भी कम हो जाता है और टेस्टी भी बनती है, देखने में बड़ी सुंदर लगती है। देखिए, हमने एक पेड़ा बना लिया है इतना बड़ा और आटे से लपेट लिया है। अब इसको हम हल्के हाथ से बेलेंगे। ये गेहूं के आटे के रोटी जो हम बनाते हैं उतनी पतली तो नहीं होती है, हल्की सी मोटी होती है, परंतु आप इसको जितना पतला बेल सकते हैं बेलिए।
एकदम हल्के हाथ से बेलना है और इसका किनारा फिर भी थोड़ा ना थोड़ा फटा हुआ होता है। अगर आप इसको परफेक्ट साइज देना चाहते हैं तो कटोरी से कोई बड़ा ढक्कन रोटी वोटी का उससे दबा के आप इसके किनारों को काट सकते हैं। तवा गरम हो चुका है, अब हम इसको सेकने के लिए डाल देते हैं और ये जब तक सीके तब तक हम दूसरी रोटी बेल लेते हैं। इसी तरह से हमको सारी रोटियों को बना लेना है। देखिए, ऐसे ही हमको सारी रोटियों को एक जैसी सेक लेना है, बना लेना है। अब दोनों तरफ घी लगा के हमको सेकना है। देखिए, दोनों तरफ रोटी हमारी सीक चुकी है। अब हम इसको निकाल लेते हैं और दूसरी रोटी सेकेंगे। ये देखिए, ये दूसरी रोटी है। अभी इसको एक तरफ सीक जाएगा तो हम पलट लेंगे, फिर दोबारा से घी डाल के फिर से सेकेंगे। ऐसे ही सारी रोटी सीकेगी। बहुत मुलायम बन रही है रोटियां। इसमें हमने अजवाइन जो डाला है वो इस आटे की रोटी जो हैवी होती है इसको पचने में बहुत मदद करती है, तो हमको अजवाइन थोड़ा डालना ही चाहिए। वैसे अगर आप ना खाते हो तो ना डालिए। आप मक्खन से अगर सेकना चाहें इस रोटी को तो आप मक्खन से भी सेक सकते हैं।
अब हम उतार लेते हैं। देखिए, मैंने परसने के लिए थाली तैयार कर ली है, परंतु उसके पहले हम इसमें सरसों की साग में घी डालते हैं और इसको मिला के फिर परस देंगे। पंजाब की प्रसिद्ध रेसिपी बनकर तैयार है मक्के की रोटी और सरसों की साग। आप इसे अपने घर में बनाइए, खाइए और मुझे कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स भेजिए कि आपको कैसी लगी। अगर ये आपको अच्छी लगती है तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मेरे वीडियो का अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। अब हम मिलेंगे नए वीडियो में नई रेसिपी के साथ।